असलाम लेकूम वेलकम टो माई यूटीव चैनल आइम डॉक्टर शफाक अजमत आज की वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है प्रेगनेट मुमेंस के लिए क्यूंकि सबसे बड़ा जो कंसर्ण होता है दूरिंग प्रेगनेंसी वह यही होता है कि आइरन लेवल डॉप होना स् ठीक है उसमें आपने क्या करना है मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जो आपने नो डाउन कर लेनी है कियर फुली और फिर आपकी कोई भी कॉशिंस होंगे तो आप मुस्से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने खजूरों का इस्तमाल करना है डूरिंग प्रेगनेंसी अब सबसे जादा मुमेंस का यही कंसर्न होता है कि अगर हम खजूरों का इस्तमाल करेंगे तो लेबर पेंस हमारे जल्दी आजाएंगे तो इसके लिए भी एक बहुत बहुत कर दो दो तीन खजूरे ले ले लें घिकिया अब राद को पानी में बिगो दे और सुबह अब बार्ड़ को आप मिलक शीक दिल पर पीलें यह एक बहतरी टिप है क्योंकि खजूर होती है वो आपके आइरन लेवल्स को इंस्टेंटली बढ़ाती है वो खा सकते हैं फिर इसके लावा आपने गोश टिकन और इसके अलावा एक का इस्तमाल भी लाज़मी करना है फिर आपने जो होतना है किशमिश भी आपने लाजमी लेनी है अब किशमिश मैं आपको बता दू किशमिश किस तरह लेनी है किशमिश भी आप यारात को यही करेंगे कि उसके यारा दाने आपने बिगोने है पानी में ठीक है पानी साफ होना चाहिए पीने वाला होना और वो इंप्रूफ हो जाएंगे काफी हद तक तक तो आपको जाके कोई आइरन ड्रिफ्स नी लगवानी पड़ेंगे ठीक है इसके अलावा अगर आपने डॉक्टर ने आपको आइरन सप्लिमेंट्स दिये हुए है वो आपने लाजमी लेने ठीक है फॉलिक एसेड हो सकती ह जो भी डॉक्टर ने आपको रिकमेंट किया है वो आपने लाजमी लेना है क्योंकि आपके साथ बेबी को भी आपके थ्रो आइरन और डायेट पहुंच रही होती है तो आपने कोशिश करनी है कि आपनी डायेट को ख्याल रखें ठीक है और इसके अलावा आपने पूरा ख अगर आपके नेन डिस्टरब होगी तब आपके आइरन लेवल्स होते हैं उनमें भी कमी आज़ाती है तो अमीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपके कोई भी कमेंट स्क्शन पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो पे बहुत शुक्रिया अलाहाफ शुक्रिवर्स